हेलो एवरीवन, सभी बड़ों को मेरा सादर प्रणाम, छोटों को बहुत बहुत आदर के साथ आप सबको स्वागत करती हूँ अपने वीडियो में। उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही important life saving tips share करना चाहती हूँ, जो कि है हमारे हेल्थ से रिलेटेड, रोटी से रिलेटेड। रोटी बनाना कुछ लोगों के लिए दाएं हाथ का खेल होता है, चाहे वो लड़कियां हो या फिर लड़के। एकदम गोल सुंदर परफेक्ट फुल्का फुल्का रोटी बनाना हर कोई जानते हैं, लेकिन कुछ लोग रोटी को गलत तरीके से बनाते हैं, पूरी रॉन्ग प्रोसीजर से बनाते हैं, जो कि हमारे सेहत के लिए बहुत ही हार्मफुल है। कुछ दिनों पहले मैं भी इसी तरीके से रोटी बनाया करती थी। पहले रोटी के दोनों साइड के किनारों को मैं फ्लेम में दिखा देती थी, तो रोटी के दोनों साइड जो होता है ना वो भी अच्छे से पक जाता था। उसके बाद मैं रोटी को उठाकर डायरेक्टली फ्लेम के ऊपर छोड़ देती थी और रोटी जब फूलता था ना मैं बहुत खुश होती थी। लेकिन जब से मुझे मालूम पड़ा है कि ये कितना गलत है, तब से मैं इसी प्रोसीजर से रोटी नहीं बनाती हूँ। तो चलिए देख लेते हैं हमें रोटी किस तरह से बनाना चाहिए। रोटी को हमें कभी भी डायरेक्टली फ्लेम के ऊपर नहीं छोड़ना चाहिए, क्योंकि हम जिस गैस से खाना बनाते हैं ना वो लिक्विड पेट्रोलियम गैस होता है, जिसे हम एलपीजी गैस कहते हैं, और लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस भी उसको बोला जाता है। और ये गैस बनता है हाइड्रोकार्बन गैसेस के कॉम्बिनेशन से, जो कि खाना बनाने के लायक तो है लेकिन खाने के लायक बिल्कुल भी नहीं है। और जब हम रोटी को डायरेक्टली फ्लेम के ऊपर छोड़ देते हैं तो ये रोटी जो होता है ना वो सारी हाइड्रोकार्बन गैसेस के कॉम्बिनेशन को ही ऑब्जर्व कर लेता है। तो आप सोच सकते हैं ये कितना रिस्की होता है हमारे खाने के बाद। पहले के ज़माने में जब हमारे नानी दादी खाना बनाते थे तब चूल्हे में खाना बनता था, लकड़ी से खाना बनता था और रोटी को डायरेक्टली अंगार के ऊपर छोड़ा जाता था, तो वो बहुत सेहतमंद होता था क्योंकि वो गैस में नहीं बनता था। लेकिन आजकल के मॉडर्न ज़माने में हम लोग गैस के ऊपर, फ्लेम के ऊपर रोटी बनाते हैं, वो बहुत रिस्की है। तो हमें हमेशा तवे के ऊपर ही रोटी बनाना चाहिए। तवे के ऊपर रोटी बनाने से भी रोटी फूलता है। दोनों साइड थोड़ा-थोड़ा पकाने के बाद कपड़ा लेकर प्रेस करने से रोटी बहुत अच्छे से फूलता है। और अगर आपका रोटी नहीं भी फूलता है ना तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। ज़रूरी नहीं है कि आप फुल्का फुल्का रोटी ही खाएं, आप सेहतमंद रोटी खाएं, ये सबसे ज़रूरी होता है। तो जो भी रोटी बनाते हैं घर में वो अपने आप से प्रॉमिस कीजिए कि आज के बाद आप जब भी रोटी बनाएंगे तो कभी भी फ्लेम में डायरेक्टली रोटी को नहीं पकाएंगे, तवे में पकाएंगे। इस तरह से आप भी स्वस्थ रहेंगे, आपके बच्चे स्वस्थ रहेंगे, आपके फैमिली स्वस्थ रहेगी। तो ये प्रॉमिस करना है अपने आप से, क्योंकि हमें केमिकल वाला रोटी नहीं खाना है, हमें स्वस्थ सेहतमंद रोटी खाना है और हमें अपने फैमिली, अपने परिवार को भी स्वस्थ सेहतमंद रोटी ही खिलाना है। तो ये था एक छोटा सा टिप्स आप लोगों के साथ मैंने शेयर किया, आप लोगों को अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक करना और शेयर भी कर देना। ये बहुत इम्पोर्टेंट है, बहुत ही सेहतमंद तरीका है रोटी बनाने का। तो चलिए फिर आज मैं आप लोगों के साथ मेरी कुछ दिनचर्या का वीडियो भी शेयर कर देती हूँ।
तो रथ यात्रा नज़दीक आ रहा है, बस कुछ ही दिन बचा है, दो तीन दिन ही रह गया है, इसलिए मैं घर की साफ़ सफाई में थोड़ा सा लग गई हूँ। अभी ये टेबल क्लॉथ निकाल रही हूँ साफ़ करने के लिए, क्योंकि खाना खाते खाते थोड़ा बहुत खाना इसमें भी गिर जाता है। और बेडरूम की तो साफ़ सफाई कर चुकी हूँ, फिर भी ये बेडशीट रह गया था। ये पर्दे, मस्क्यूटो नेट वगैरह जब बहुत धूप होता है ना तभी धोकर सुखाना पड़ता है। और वैसे भी हमारे आंगन में इतनी जगह है नहीं कि मैं एक साथ सारा कपड़ा धोकर सुखा सकूँ, तो अभी के लिए बस टेबल क्लॉथ और सोफ़ा कवर, बेडशीट बस इतना ही धो पाई हूँ। और अभी इस बेडशीट को मैं कुर्सी में सुखा रही हूँ, क्योंकि ये बेडशीट थोड़ा सा हैवी है ना, इसीलिए तार में सुखाऊंगी तो तार वज़न के वजह से कहीं टूट ना जाए, इस बात का डर रहता है। इसलिए मैं जब भी कोई भारी चीज़, बेडशीट वगैरह या फिर कंबल वगैरह धोती हूँ तो उसको इस तरह से कुर्सी में ही सुखा देती हूँ। और जो पतले पतले कपड़े होते हैं ना उसको मैं तार में सुखाती हूँ, या फिर बाबू का छोटा मोटा कपड़ा जो होता है ना पैंट शर्ट, उसे ही तार में सुखाती हूँ। नहीं तो ये टूट जाएगा तो फिर बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी, क्योंकि <laughs> बस दो ही तार है और इन दो तारों का ही सहारा है इसलिए। और नहाने के साथ साथ मैंने बाल भी साफ़ किया है आज। मेरा तो बहुत हेयर फॉल हो रहा है, जब से बेबी कंसीव हुआ है ना तब से लेकर अभी तक कंट्रोल ही नहीं हो रहा है। मैंने बहुत सारे आयरन कैल्शियम के टैबलेट भी खाए, जितना डॉक्टर्स ने प्रिस्क्राइब किया था ना उतना खाया मैंने, लेकिन फिर भी मेरा हेयर फॉल अभी तक कंट्रोल नहीं हो रहा है। और अभी कपड़े अच्छे से सूख चुके हैं, हमारे आंगन में छाँव भी आ गया है, देख सकते हैं। तो मैं अभी सब कपड़ा उतारने के लिए चली गई हूँ। और समर सीज़न में हमारे आंगन में बहुत अच्छा धूप आता है, सुबह से शाम तक हमारे आंगन में समर सीज़न में धूप रहता है। लेकिन विंटर सीज़न में जब हमारा मेन फेस्टिवल होता है ना नुआखाई, उस टाइम पे बहुत छाँव रहता है, मतलब 10-11 बजे तक ही धूप रहता है, उसके बाद पूरा छाँव, बहुत ठंडी भी लगती है और कपड़ा भी अच्छे से नहीं सूख पाता है। और उस टाइम पे ही हमारा सारा कपड़ा धोना पड़ता है, क्योंकि हमारा मेन फेस्टिवल नुआखाई होता है। तो घर का छोटा मोटा बड़ा सब भी कपड़ा उस टाइम पे धोना पड़ता है, जिस टाइम पे ही धूप नहीं होता है और सूखने में मुश्किल होता है, साथ में बारिश भी थोड़ा-थोड़ा होता है। तो मैंने सारे सूखे हुए कपड़े उतार लिए और अभी मैं बिस्तर लगाने के लिए आ गई हूँ। और मेरा बच्चा मेरे पास पास मंडरा रहा है, वो हमेशा मेरे पास पास ही रहता है। और छोटे-छोटे बच्चे आते हैं ना उसके पास खेलने के लिए, तब भी वो मेरे साथ साथ ही घूमता है। और अभी मैंने बिस्तर बिछा दिया है तो वो चला गया खेलने के लिए, मैंने उसको काजल से मोच भी बना दिया है। और यहाँ पे आ गई हूँ सोफ़ा कवर भी लगाने के लिए। और मेरा पीछा करते हुए मेरा बच्चा यहाँ भी हाजिर हो गया है। जिस कवर को मैं थोड़ी देर पहले धोकर लाई थी ना, उसको नीचे पटक के किस तरह से गंदा कर रहा है देखिए।
और ये जो सोफ़ा है ना, ये भी थोड़ा सा क्रीम कलर में है तो बहुत जल्दी गंदा हो जाता है, कुछ भी दाग वाग लगता है तो मुझे इसलिए हमेशा इसके ऊपर कवर लगाना पड़ता है। और जब भी मैं कवर लगाती हूँ, मैं पिन से सिक्योर कर देती हूँ, सेफ्टी पिन से, ताकि कवर जो है वो इधर उधर ना बिखरे और बिखरता भी नहीं है, बिल्कुल सेट होकर रहता है। मुझे जब भी कवर धोना पड़ता है मैं पिन निकाल लेती हूँ। और ये जो सोफ़ा कवर है ना, मैंने ऑफलाइन लिया था, ज़्यादा महंगा भी नहीं है। पहले ये बारह पीस का था, लेकिन मैंने अब इसे सिक्स पीस का बना दिया है जॉइंट कर कर के। तो पहले जो लंबा कुर्सी में दिख रहा है ना, तीन तीन पीस का दो, बस वही थोड़ा सा लंबा था, बाकी दस पीस सिंगल वाला ही था। तो जब भी मैं सोफ़ा के ऊपर बिछाती थी वो बहुत जल्दी बिखर जाते थे। फिर मैंने थोड़ा सा जुगाड़ लगाया और ऊपर वाले कवर को सेफ्टी पिन से सिक्योर कर दिया और नीचे वाले जितने भी कवर है ना उसको सिलाई करके जॉइंट कर दिया। जिसके ऊपर हम बैठते हैं ना उसके उससे ही दोनों साइड के बाजू को मैंने जॉइंट कर दिया सिलाई करके। तो अभी ये बिखरने का टेंशन भी नहीं रहता है। तो हो गया मेरा सोफ़ा कवर भी रेडी। और अभी मेरा बच्चा थोड़ा सा आंगन में खेल रहा है बाहर। आज हमारे आंगन में एक मीटिंग कंडक्ट हो रहा था शेड्यूल कास्ट फेडरेशन के बारे में मैडम लोग हमें समझाने के लिए आए थे। तो मेरा बच्चा बहुत खुश हो गया, बहुत खेल रहा था। वो अक्सर घर में अकेला ही रहता है, तो जब भी वो अपने आसपास लोगों को देखता है तो वो बहुत खुश होकर खेलने लगता है। तो ये जो मीटिंग वैसे भी हमारे आंगन में हो रहा था तो वो खेल रहा था और इधर मैडम हमें समझा रहे थे और वुमेन एम्पावरमेंट की बातें समझाए, All Odisha schedule caste federation के बारे में बताए और इसकी कितनी सारी कैटेगरीज है वो सब भी डिस्क्राइब किए। सभी वुमेन्स को लेकर यूनाइटेड करके किस तरह से काम किया जा सकता है समाज के कल्याण के लिए वो सब बताए। समाज में एकता बनाए रखने के बारे में भी बहुत अच्छे से समझाए और साथ में इसके लिए सेक्रेटरी और प्रेसिडेंट का चयन भी किया गया। और ये जो मीटिंग है ना वो सिर्फ रूरल एरिया में ही नहीं, अर्बन एरिया में भी कंडक्ट हो रहा है। और आखिर में सभी लोगों को डोमेस्टिक वायलेंस के बारे में भी थोड़ा सा अवेयर किए। तो ये था आज का मेरा छोटा सा वीडियो, आप लोगों के साथ मैंने शेयर किया मेरी दिनचर्या का थोड़ा सा हिस्सा। तो उम्मीद करती हूँ कि आप सभी लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा वीडियो तो प्लीज़ लाइक करके अपना प्यार ज़रूर देना, अपने सगे संबंधी दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना। और जल्दी मिलेंगे एक नए वीडियो में। Till then take care.